बन्दे पुर्सोत। भारत वर्स में इतने महापुरुस के रहते यह देश इतना दरिद्र क्यों हैं। सिठाकुर्जी से एक अमेरिकन गुरु माता जो स्रध्य स्पेजधर्दा की पत्नी थी। उन्होंने प्रस्ण किया कि भारत वर्स में इतने महापुरुसों के रहते यह देश इतना दरिद्र क्यों हैं। सिठाकुर्जी ने कहा कि महापुरुस गण जितना भी क्यों नहीं आए। यदि मनुस्य उन्हें सर्वतो भाव से अनुसरण नहीं करे तो डिटरिवरेशन अपकर्स एवं डिस इंटिग्रेशन असंगती रोका नहीं जा सकता है। धर्म का अर्थ है सौ परिवेश अंदर एवं बाहर एक योग में बढ़ना। आत्मिक एवं नैतिक उन्नती के अस्थान पर यदि आर्थिक उन्नती के उपर मनस्य की दिश्टी अधिक हो जाए तो वहाँ बचना बढ़ना व्याहत होगा ही। महापुरुस पूरब देश या पस्चिम देश के लिए नहीं आते हैं। वे संपुर्ण प्रिथवी एवं मानो जाती के लिए आते हैं। वे वन साइडेड मेटरलिजम और स्प्रिजुजलिजम एक देश दर्सी वैसाइकता या अध्यात्मिकता के उपर जोड नहीं देत हैं। उनका लक्ष रहता है कि मनस्यों का सर्वत मुखी उन्नती वैसिस्ट अनुसार आदर्स निष्ट होकर सा परिवेश करें। ये शु की बाते मनस्य जितना जाने उतना अच्छा है। किन्तु ईशु के नाम पर किसी अन्य महापुरुस को छोटा बनाया जाए ये ये भजाया जाए ये अच्छी बात नहीं है। इस तरे ईशु को धरने में भी बाधा होगी। उन्होंने कहा है कि I am come to fulfill but not to destroy। मैं ध्वंस करने नहीं आया हूँ बलकि परिपूरन करने आया हूँ। मैं कहता हूँ कि जो कृष्ण को नहीं मानता है वह क्राइश्ट को भी नह मानता है। अवतारी महापुरसों में भेद करना अच्छा नहीं है। इस प्रीट आत्मा यदि एनर्जी सक्ति में रूपांतर होता है यवं सक्ति यदि मैटर वस्तु में परिनत होता है तब तो आत्मिक उन्नती को त्याक कर वस्तु की उन्नती कैसे होगी। मैं कहता आत्मिक यवं नैतिक उन्नती के उपर खड़ा होकर वस्तु तांतरिक उन्नती होने से अस्थाई उन्नती होती है। परिवेश को सोशन कर सुनीती को विसरजन कर वस्तु की उन्नती नहीं ठिकती है। परिवेश को बढ़ा करके मनुस्य जब बढ़ा होता है तो उसमें धर का बीज है यदि कोई आदर्स केंदरिक नहीं हुआ यवं आत्म केंदरिक हुआ तो प्रविर्ति उसे छिन भिन कर देगी आलोचना प्रसंग सब्त दस खंड पिष्ट संख्याती 774 दिनांक 951949 जाए गुरू